हेलो प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का math शिक्षा के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। और बच्चों, लास्ट क्लास में हमने एक्सरसाइज 2.1 तक कंप्लीट कर लिया था। एक्सरसाइज 2.1 में बच्चों हमने देखा था कि कैसे कोई ग्राफ अगर बना हुआ है तो ग्राफ पर ग्राफ ओनली हम ग्राफ को ग्राफ को ऑब्जर्व करके कैसे हम बता सकते हैं कि वहाँ पे जीरोज कितने हैं। ठीक है, लाइक जैसे एक क्वेश्चन किया था हमने बच्चों, जैसे मान लो इस टाइप का ग्राफ है और ये एक इस टाइप से ग्राफ ये अपने पास में शो कर रखा है। तो हमने देखा था कि ये एक अपने पास में कर्व जा रहा था, तो यहाँ पे हमने देखा था पॉइंट जो एक्स पर कट कर रहा है वो एक है, फिर यहाँ पे दो है और फिर यहाँ पे तीन है। तो हमने बताया कि यहाँ पे नंबर ऑफ जीरोज कितने थे, थ्री थे। या फिर हमें कोई इक्वेशन दे रखी हो सोल्व करने के लिए, जैसे x माइनस टू, ठीक है ना, x माइनस टू, तो अब बताओ कि इसमें जीरोज कितने होंगे। तो हमने जीरोज निकालने के लिए इसको इक्वल टू जीरो कर दिया था और x is equal to x की वैल्यू फाइंड आउट कर ली थी। x is equal to कितना आ गया, टू आ गया। तो हमने कहा कि x, x is equal to two क्या है, यहाँ पे एक जीरोज है। ठीक है, लाइक बच्चों एक क्वेश्चन लेता हूँ क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, x square minus five x, ठीक है, माइनस फाइव एक्स प्लस का सिक्स is equal to zero, ये हमें मान लो दिया हुआ है। ठीक है, हमें कह दिया जीरोज फाइंड आउट करना है। क्या फाइंड आउट करना है, जीरोज। ग्राफ वाला तो बहुत ईजी है, 2.1 में जितनी बार ये एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, अगर ये एक्स पर बताया हुआ है कि y is equal to क्या है, पी एक्स है, मतलब polynomial in x variable, polynomial in, polynomial in x variable है, इसका मतलब एक्स एक्सिस को जितनी बार कट करेगा उतने हमारे पास जीरोज हो जाएंगे। तो यहाँ पे जीरो जीरोज थे। तो ये तो बात आई 2.1 की। लेकिन एक क्वेश्चन मैंने आपको और बताया था जिसमें अगर हमें इक्वेशन दे रखी हो और हमें कैलकुलेशन बाई कैलकुलेशन अगर फाइंड आउट करना हो जीरोज तो कैसे करेंगे। तो हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पे स्प्लिट मेथड लगाएंगे, है ना, ब्रेक करने वाला। तो फाइव एक्स को ब्रेक करेंगे कि जिसे प्लस या माइनस, उसका एडिशन या सब्सट्रैक्शन क्या आ जाए, फाइव आ जाए, और उसका मल्टीप्लिकेशन कितना आ जाए, सिक्स आ जाए। तो हम करते हैं फाइव का, तो फाइव का करेंगे तो फोर वन करेंगे, फोर वन ऐड करते हैं तो फाइव होता है, बट मल्टीप्लाई इसकी फोर होती है जो कि हमें नहीं चाहिए, हमें तो मल्टीप्लाई कितनी चाहिए, सिक्स वन जा सिक्स चाहिए ना। तो फिर हमने थ्री टू किया, यहाँ हमारे सेट बैठ जाएगा कि सम भी फाइव हो गया और मल्टीप्लाई भी थ्री टू जा सिक्स होता है। तो यहाँ हमने इसको एक्स स्क्वायर तो पहले से था ही, इसको थ्री एक्स लिखा, टू एक्स लिखा और प्लस सिक्स था। अब दिक्कत आती है साइन क्या करें, बहुत कॉमन दिक्कत है कि मान लो फैक्टर तो चलो कोई इजी आ गया तो हो गया, बट ये जो साइन डिसाइड करने वाला है ये तो हमें हर क्वेश्चन में करना पड़ेगा, चाहे छोटा क्वेश्चन हो चाहे बड़ा क्वेश्चन हो, है ना। तो फैक्टर तो फिर भी हम चलो निकाल लेते हैं, कहीं कहीं हार्ड होते हैं उसमें नहीं निकलते, उसमें मेहनत लगती है, बट कोई सिंपल है तो हम आराम से इजीली निकाल लेंगे। जैसे यहाँ सिंपल था कि फाइव को ऐसे तो ब्रेक करना है कि इसका मल्टीप्लाई सिक्स हो, सिक्स वन जा सिक्स हो, तो फाइव को हमने कर लिया, फोर वन किया, थ्री टू करते ही बस आ गया, थ्री टू करते ही थ्री टू, थ्री टू का क्या होता है, सिक्स होता है, और थ्री प्लस टू क्या होता है, फाइव होता है। तो अब आप देखिए थ्री प्लस टू कर रहे हो आप ना, ऐड कर रहे हो, ऐड करने पर ही तो पाँच आ रहा है, तीन और दो का ऐड कर रहे हो, ऐड कर रहे हो, इसका मतलब दोनों या तो समान चिन्ह आएंगे, दोनों या तो माइनस के आएंगे या फिर दोनों प्लस के आएंगे, क्योंकि समान चिन्ह क्या होते हैं, जो इक्वल साइन होते हैं वो ऐड हो जाते हैं ना। तो यहाँ हम माइनस माइनस या प्लस प्लस करेंगे, बट फाइनली हमें आंसर देखिए आप कौन सा चाहिए, फाइव एक्स क्या चाहिए, माइनस का चाहिए या प्लस का चाहिए, माइनस का चाहिए, इसका मतलब ये दोनों माइनस माइनस के होंगे। अगर हमें प्लस का चाहिए होता तो दोनों हम प्लस प्लस के करते। समझ आई बात बच्चों आपको? भाई इक्वल साइन है तो माइनस माइनस प्लस प्लस कुछ भी करता हूँ, बट यहाँ पे माइनस का चाहिए इसलिए हमें हमने इसको माइनस माइनस किया। अब इन दोनों में कॉमन लेंगे और इन दोनों में कॉमन लेंगे, ठीक है। तो आप कॉमन ले लीजिए, यहाँ पे एक्स कॉमन लिया तो एक्स कॉमन लिया तो एक्स माइनस थ्री हो गया, और यहाँ माइनस टू कॉमन लेंगे, x minus three is equal to zero. क्यों लेंगे माइनस टू कॉमन, क्योंकि यहाँ क्या आया, माइनस थ्री आया। अब ये देखो प्लस सिक्स है ना, माइनस कब बनेगा, जब हम माइनस बाहर लेंगे ना, तो माइनस टू, पहले प्लस टू लेकर देखेंगे तो यहाँ पे माइनस का एक्स आएगा और यहाँ प्लस का थ्री आएगा, बाद में हम इसको साइन चेंज कर लेंगे, ठीक है। भाई एक बार आप प्लस टू लेकर देख लीजिए, एक बार चलो मैं यहीं वापस इसको कर लेता हूँ। देखो प्लस टू मैंने लिया तो प्लस टू लिया तो जब मैं बाहर प्लस लेता हूँ तो अंदर सेम साइन आता है, तो माइनस का एक्स आता है, प्लस का थ्री आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अब देखो आप एक्स माइनस थ्री और यहाँ माइनस एक्स प्लस थ्री, मतलब साइन चेंज आ रहा है, जबकि ब्रैकेट के अंदर तो सेम आना चाहिए, इसलिए हमने क्या कर लिया, बाहर साइन क्या ले लिया, माइनस ले लिया। जब आप पता है माइनस बाहर लेते हैं तो अंदर वाले साइन चेंज हो जाते हैं, जब आप बाहर प्लस लेते हैं तो अंदर वाले साइन नो चेंज रहते हैं। जैसे यहाँ माइनस लिया आपने, सॉरी जब आपने प्लस लिया तो नो चेंज हुआ, माइनस का माइनस ही रहा, प्लस का प्लस ही रहा। बट जब आपने दो माइनस का ले लिया, मैं कौन सा ले रहा हूँ, माइनस का, तो ये जो माइनस का साइन था वो प्लस का हो गया और ये प्लस का साइन माइनस का हो गया। समझ आई बात? अगर समझ नहीं आई तो एक बार आप वापस एक मिनट बैक लेके पीछे लेके वापस इस चीज़ को जो मैंने बोला है उसको ध्यान से सुनो, दो बार सुनो, तीन बार सुनो, क्योंकि यही इंपॉर्टेंट फंडा है। आप अगर आप एक क्वेश्चन में समझ लोगे ढंग से प्रॉपरली तो आगे आपकी गलतियां नहीं होगी, और ये बहुत कॉमन मिस्टेक है जो बच्चे करते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर आगे चलते हैं, देखते हैं बच्चों। यहाँ हमने इन दोनों को सेम कर दिया, सेम कर दिया तो बहुत बढ़िया, सेम ही होना चाहिए। एक्स माइनस थ्री एक बार बाहर ले लिया और एक बार बाहर वाला ले लिया, एक्स माइनस ये हो गया। अब इसको जीरो के इक्वल करना था क्योंकि हम फाइंड आउट क्या कर रहे थे, जीरोज कर रहे थे, तो इसका मतलब ये इन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन है वो जीरो के इक्वल है। इसका मतलब या तो एक बार या तो ये जीरो हुआ होगा और या फिर ये जीरो हुआ होगा, इन दोनों में से कोई ना कोई एक तो जीरो है, कम से कम कोई एक जीरो है। कोई एक जीरो हो गया तो मल्टीप्लाई में कुछ भी हो जीरो हो ही जाता है। तो या तो ये जीरो या ये जीरो, इसका मतलब एक्स की वैल्यू थ्री आएगी या फिर एक्स की वैल्यू, एक मिनट थोड़ा ऊपर ले लेते हैं, इसका मतलब एक्स की वैल्यू क्या आएगी, एक्स की वैल्यू थ्री आएगी या फिर एक्स की वैल्यू टू आएगी। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको रिपीट करवा दिया है जब हमने कोई इक्वेशन हमें दे रखी थी और हमने जीरोज़ फाइंड आउट किए थे, और ये वाला ग्राफ जब हमने ग्राफ को देख के जीरोज़ बताए थे, ठीक है। तो अब चलते हैं एक्सरसाइज 2.2 में। एक्सरसाइज 2.2 में चलते हैं जो हमारे पॉलिनोमियल का है। तो 2.2 में देखिए first question, find the zeros of the following quadratic polynomial. Zeros निकालने हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के एंड वेरीफाई। अब देखो क्वाड्रेटिक ही मैंने ली थी ये वाली, ये वाला जो क्वेश्चन लिया था मैंने x square minus five x plus six वाला, ये क्वाड्रेटिक ही तो थी क्योंकि मैक्सिमम पावर यहाँ पे क्या थी, टू थी, इसलिए क्वाड्रेटिक है। तो वैसे ही आपको क्वेश्चन दे रखे हैं यहाँ क्वाड्रेटिक क्या निकालना है आपको, फाइंड द जीरोज। तो ये वाला काम तो आपका हो गया है, देखिए ये मैंने आपको पहले ही बता दिया, find the zeros of the following quadratic polynomial. तो ये भी फर्स्ट क्वाड्रेटिक है, आराम से आप इसका निकाल सकते हो। सेकंड भी क्वाड्रेटिक है, आराम से निकल जाएगा। थर्ड भी क्वाड्रेटिक है क्योंकि सिक्स एक्स स्क्वायर दिया हुआ है, आराम से निकल जाएगा। फोर्थ भी क्वाड्रेटिक है, यू स्क्वायर दिया हुआ है। फाइव भी क्वाड्रेटिक ही है क्योंकि मैक्सिमम पावर क्या है, टी स्क्वायर है। हालांकि टी की जो टर्म है, टी स्क्वायर की टर्म है, लेकिन जो टी की टर्म है वो यहाँ पे नहीं है, बट इट्स ओके, इसको हम सोल्व करेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। बट ये है क्वाड्रेटिक ही क्योंकि मैक्सिमम पावर क्या है, टू है। सिक्स क्वेश्चन देखिए, three x square minus x minus four, तो ये भी क्वाड्रेटिक है। तो इन क्वाड्रेटिक्स में से एक तो मैं फोर फिफ्थ ले लेता हूँ और एक क्वेश्चन कोई और ले लेता हूँ, मान लो थर्ड ले लिया मैंने, ठीक है। थर्ड थोड़ा सा क्या है, नेगेटिव नेगेटिव माइनस ज़्यादा है और सिक्स सेवन कुछ, तो मैं थर्ड और फिफ्थ लेता हूँ, ठीक है। और बाकी क्वेश्चन ऐसे होंगे। और लास्ट में ये ये चीज़ हमें वापस देखनी है, ठीक है ना, ये चीज़ हमने नहीं देखी अब तक। Then and verify the relation between the zeros and the coefficient, ठीक है ना, एंड द कोएफिशिएंट, ठीक है। जीरोज जो आएंगे और कोएफिशिएंट जो आएंगे उनके बीच में डिफरेंस निकालना। तो बच्चों थर्ड क्वेश्चन मैं लेता हूँ, क्वेश्चन फर्स्ट का। देखिए पी एक्स हमें दिया हुआ है is equal to six x square minus three minus seven x. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसको अरेंज करेंगे, six x square minus seven x minus three कर लिया हमने अरेंज। इसके बाद में एक्स स्क्वायर के बाद में एक्स आना चाहिए, तो इसको हम इधर ले आए और इसको हम इधर ले आए। अब देखिए वही काम करना है, इसका हमें क्या करना है, फैक्टर करना है। तो जो एडिशन या सब्सट्रैक्शन क्या आए, सेवन आई, और मल्टीप्लिकेशन क्या आए, थ्री नहीं आए, सिक्स इंटू थ्री आए, ठीक ना। एक्स स्क्वायर वाला भी मल्टीप्लाई होगा, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, सिक्स है, तो सिक्स इंटू क्या है, थ्री आए, मतलब माइनस का क्या है, एटीन आए। एक बार छोड़ो माइनस माइनस का छोड़ो आप, एटीन आए, क्या है, सिक्स थ्री जा एटीन आए। तो सेवन को करते हैं, सेवन को करते हैं, सेवन को सिक्स और वन किया तो सिक्स वन जा सिक्स वन सेवन होता है, but six multiply six six होता है, गलत हो जाएगा। फाइव टू कर लिया तो टेन होता है, ये नहीं चलेगा। फोर थ्री कर लिया ट्वेल्व होता है, नहीं चलेगा।
सिक्स फाइव फोर थ्री कर लिया, थ्री टू थ्री और सॉरी फोर थ्री फोर भी सेवन होता है, बट ट्वेल्व अब तो वही रिपीट हो रही है, फोर थ्री अब टू फाइव है ना, रिपीट ही होगी, कम होती जा रही है। तो इसका मतलब एडिशन में तो बात बन नहीं रही है। अब क्या करेंगे, सब्सट्रैक्शन वाला लेंगे। सब्सट्रैक्शन मतलब अभी तो सात कैसे कर रहे थे, पाँच और दो जोड़ के सात हो गया, चार और तीन जोड़ के, अब अब घटा के माइनस करके तो सात मतलब आठ में से एक जाएगा तो आठ सात ही आएगा, लेकिन मल्टीप्लाई आठ चाहिए, नहीं चाहिए। फिर नौ और दो, नौ में से दो गया तो भी सात आता है, लेकिन मल्टीप्लाई कितना होगा अट्ठारह। वेरी गुड, ये बन गया काम अपना कि नौ में से दो घटाएंगे तो सात भी आ जाएगा और नौ इंटू दो करेंगे तो अट्ठारह भी आ जाएगा। हमें मल्टीप्लाई कितनी चाहिए थी, सिक्स थ्री जा एटीन ही चाहिए थी। तो ये हो गया सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस, देखते हैं उसको सेवन एक्स को हमें मल्टीप्लाई किया, देखो नाइन और टू मतलब क्या होगा, हमने नाइन एक्स भी लिखा और हमने टू एक्स भी लिखा। अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पे माइनस करना है, सब्सट्रैक्ट करेंगे तभी तो सेवन आएगा। इसका मतलब हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, इसका मतलब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इसका मतलब हम यहाँ पे ये कर रहे हैं कि हम यहाँ पे सब्सट्रैक्ट करते हैं, और सब्सट्रैक्ट करते हैं तो बच्चों आपको पता होगा कि हम अपोजिट साइन रखते हैं। इसका मतलब हमने एक बार यहाँ माइनस रखा, यहाँ प्लस रखा, यहाँ प्लस रखा, यहाँ माइनस रखा। अब देखते हैं अगर हमने ऊपर वाले को सॉल्व किया तो सेवन एक्स आएगा, नीचे वाले को तो भी सेवन एक्स आएगा, बट ऊपर वाले को सॉल्व करेंगे तो सेवन एक्स आएगा, लेकिन किसका आएगा, माइनस का आएगा, क्योंकि नाइन एक्स क्या है, बड़ा है और वो माइनस का है, इसलिए माइनस का आएगा। और यहाँ जब नीचे सॉल्व करेंगे तो प्लस का आएगा, इसका मतलब ये गलत हो गया, क्योंकि नाइन एक्स प्लस का होगा तो प्लस का आएगा, जबकि हमें प्लस का नहीं चाहकर किस कौन सा चाहिए, माइनस का चाहिए, इसलिए नाइन एक्स जो बड़ा है वो सेम साइन का होना चाहिए, सेम माइनस साइन का होना चाहिए। बात आई समझ में? इसको मैं यहाँ लिख लेता हूँ थोड़ा सा clear, six x square minus nine x plus two x minus three. ठीक है बच्चों, अब इसमें से कॉमन, इसमें से कॉमन, इन दोनों में से हम कॉमन लेंगे। क्या कॉमन आएगा पहले वाले सिक्स एक्स स्क्वायर और नाइन एक्स में से? सिक्स क्या होता है, टू इंटू थ्री होता है, और नाइन क्या होता है, थ्री इंटू थ्री होता है। क्या कॉमन आएगा, थ्री थ्री तो कॉमन आ रहा है, तो एक तो थ्री आ गया, और दूसरा एक्स स्क्वायर और एक्स में एक्स कॉमन आएगा। थ्री एक्स जब कॉमन लेंगे तो यहाँ कितना आ गया, टू एक्स। कैसे किया, डिवाइड करते हैं, जस्ट डिवाइड करते हैं। कैसे करते हैं मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर। देखिए सिक्स एक्स स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर मतलब एक्स इंटू एक्स, नीचे क्या है three x, x x cancel out, three से कटेगा cancel out, two, two x आ गया। यही तो करते हैं, जब हम बाहर कॉमन लेते हैं तो अंदर कैसे आता है हमारे पास में, डिवाइड करके। हमने सिक्स एक्स स्क्वायर में जस्ट थ्री एक्स का डिवाइड कर दिया, माइनस नाइन एक्स में थ्री एक्स का डिवाइड किया तो एक्स एक्स कैंसिल आउट, और नाइन में थ्री का किया तो थ्री आ गया। इन दोनों में कुछ कॉमन आ रहा है, दो और तीन में कुछ कॉमन नहीं आता, एक आता है कॉमन, और एक्स में और यहाँ विदाउट एक्स में तो एक कुछ नहीं आएगा, तो प्लस का वन कॉमन आया, अंदर आ गया टू एक्स माइनस थ्री। और वैसे भी समझ जाना चाहिए हमें कि two x plus three bracket में आ रहा है और यहाँ two x minus three, two x minus three, two, तो यहाँ प्लस वन ही आएगा, कुछ कॉमन नहीं आएगा, तभी तो सेम टू सेम बनेगा ब्रैकेट में। तो टू एक्स माइनस थ्री हो गया और एक हो गया थ्री एक्स प्लस वन, ये दो चीज़ें हो गई।
ठीक है, अब जब ये दो चीज़ें हो गई तो हमें क्या निकालना है, जीरोज निकालने, निकाल लो जीरोज। एक बार टू एक्स माइनस थ्री, इन सब के बराबर में क्या चल रहा है, जीरो चल रहा है, क्योंकि हमें फाइंड आउट क्या करना है, जीरोज करने हैं। यहाँ क्लियर में दिखाते हैं। एक तो आपको दे रखा है टू एक्स माइनस थ्री और एक आपने two x plus three is equal to आपने जीरो कर रखा है, क्योंकि जीरोज निकालने हैं। और हमने क्या किया है, सिक्स एक्स स्क्वायर जो हमें क्वेश्चन दे रखा था minus seven x minus three के फैक्टर किए हैं। फैक्टर कैसे किए हैं, बाई स्प्लिटिंग मेथड। तो या तो एक बार two x minus three is equal to zero कर दो, और या आप three x plus one is equal to क्या करो, जीरो। तो यहाँ एक्स की वैल्यू आ गई थ्री अपॉन में टू और यहाँ एक्स की वैल्यू आ गई माइनस वन अपॉन में थ्री। तो ये दोनों क्या हो गए, जीरोज हो गए। ठीक है, ये दोनों क्या हो गए, जीरोज हो गए। ओके, यहाँ तक आई बात समझ आपको? ठीक है, यहाँ तक आ गई बात आपको समझ में। अल्फा, अल्फा और बीटा, आपको अल्फा ये आ गया और बीटा ये आ गया। आपने एक्स और दो, दो आपके पास जीरोज आए, कौन कौन से जीरोज आए, थ्री बाई टू, इसको आपने अल्फा मान लिया और आपने दूसरे वाले जीरोज को क्या मान लिया, बीटा मान लिया। ये आपको लेट करना है। ठीक है, अल्फा बीटा कुछ भी मान लो, गामा मान लो, एक्स मान लो, वाई मान लो, कुछ भी मान लो, ठीक है ना। तो आपने अल्फा और बीटा मान लिया, एक्स अल्फा बीटा गामा इस हिसाब से, ठीक है ना, सिग्मा इस हिसाब से मानते हैं। तो अल्फा बीटा हमने मान लिया। अगर तीन होते हैं, तीन जीरोज निकलते हैं, तीन कब निकलते हैं, जब वहाँ पे कौन सी होती, क्वाड्रेटिक नहीं हो गई, कौन सी होती, त्रिपद होता ना, ना क्वाड्रेटिक नहीं होकर ट्राइगोनल होती वहाँ पे, ठीक ना, मतलब जिसमें त्रिपद होते हैं ना, जिसमें अपने पास में मैक्सिमम पावर क्या हो उसकी, क्यूब हो, तो वो होती है। जैसे मैक्सिमम पावर क्या होती है, एक्स क्यूब होती है, तो उसमें तीन निकलते हैं। यहाँ पे मैक्सिमम पावर एक्स स्क्वायर थी इसलिए दो निकले, ठीक है, दो यहाँ पे जीरो निकले, तो उनको हमने अल्फा बीटा मान लिया। अब देखिए आप यहाँ सबसे पोलर सिंपल फॉर्मूला एक दो चीज़ें होती है। जैसे आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो वो होती है a x square plus b x plus c, a x square plus b x plus c. मान लो इसके दो आपके पास में क्या आ गए, दो आएंगे, वैसे भी दो आपके पास क्या आ गए, जीरोज आ गए। तो एक तो जीरोज होते हैं और एक क्या होते हैं, कॉफिशियंट्स होते हैं। कॉफिशियंट कौन कौन से हैं इसमें, ए बी और सी। ए बी और सी यहाँ पे कॉफिशियंट है। ए एक्स स्क्वायर का कॉफिशियंट है, बी इसके एक्स का कॉफिशियंट और यहाँ पे, यहाँ पे सी को, सी यहाँ पे कॉफिशियंट है, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे फॉर्मूला लगता है sum of, sum of its coefficient, sum of its zeros. Zeros का हम क्या करते हैं, सम करते हैं। सम ऑफ जीरोज मतलब अल्फा प्लस बीटा करते हैं। तो अल्फा यहाँ पे क्या है, थ्री बाई टू और बीटा क्या है, माइनस वन अपॉन थ्री। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू और थ्री का एलसीएम लेंगे तो कितना है, सिक्स आया, तो यहाँ आ जाएगा नाइन माइनस टू मतलब सेवन अपॉन में सिक्स आ जाएगा। अल्फा प्लस बीटा ही आता है। अब अल्फा प्लस बीटा को दूसरे तरीके से, ये तो हमने निकाला सिंपल अल्फा हमारे पास सिंपल बीटा, दो जीरोस थे उनको हमने जोड़ दिया, हमारे पास ये आंसर आ गया। Sum of alpha plus beta में सम ऑफ जीरोज होता है उसको हम लिखते हैं माइनस बी अपॉन में ए। माइनस बी का मतलब क्या हो गया बच्चों, माइनस बी का मतलब हो गया माइनस इंटू एक्स का कोफिशिएंट इंग्लिश वाले लिख सकते हैं कोफिशिएंट ऑफ एक्स अपॉन में, ठीक है ना। ए क्या होता है, तो इसको मैं इंग्लिश में लिख देता हूँ कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, थोड़ा इधर क्लियर दिख जाए आपको। बात आई, देखो बात आ रही है समझ में आपको कि इसको हमने क्या लिखा, माइनस बी अपॉन ए। याद कर लो कि सम ऑफ जीरोज क्या होते हैं, माइनस बी अपॉन ए। तो माइनस बी, बी का मतलब, बी का मतलब देखिए बी का मतलब क्या है, एक्स का कोफिशिएंट, कोफिशिएंट ऑफ एक्स, और अपॉन में ए, ए का मतलब कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। ये याद रखोगे तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, ठीक है। ये आप, आप यहाँ पे इक्वेशन लिख के फिर आप समझ सकते हो, लेकिन मेन आप क्या याद रखो, इसको याद रखो, ये आपको इजीली याद होगा, माइनस बी अपॉन में ए। और अगर आपको कह दे कि प्रोडक्ट ऑफ जीरोज आपको निकालने हैं तो वो आप लिख दो, प्रोडक्ट मतलब अल्फा इंटू बीटा। तो अल्फा इंटू बीटा वैसे तो आपको three upon two into minus one upon three दे रखा है, वो आप सोल्व कर लेना, बट अब प्रोडक्ट ऑफ जीरोज बोल दे अल्फा इंटू बीटा, वो होता है सी अपॉन में ए। तो सी अपॉन ए का मतलब क्या है, सी का मतलब होता है कांस्टेंट। सी का मतलब क्या हो गया, कांस्टेंट टर्म। कांस्टेंट टर्म कैसे, देखिए यहाँ पे सी क्या है, इसी इक्वेशन की बात कर रहा हूँ, सी यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट टर्म है, तो कांस्टेंट टर्म अपॉन में C upon A, A same होगा, ए नीचे हमेशा सेम रहेगा, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। बात आई समझ में। तो यहाँ जब आपने अल्फा प्लस बीटा निकाला तो माइनस बी अपॉन ए, नीचे ए ही आया है, मतलब कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर ही आया है, ठीक है। और जब आपने प्रोडक्ट निकाला अल्फा इंटू बीटा तो वो होता है सी अपॉन ए, ए ही आ रहा है। बट आपको बस इतना ध्यान रखना है कि सम में नेगेटिव आ रहा है, सम है देखो एक तो जोड़ कर रहे हैं लेकिन आ क्या रहा है, नेगेटिव, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। कैसे याद रखना है, माइनस कहाँ आ रहा था, सम में आ रहा था कि प्रोडक्ट में आ रहा था, तो आपको याद रखना है कि सम है तो जोड़ लेकिन आ क्या रहा है, माइनस, ठीक है। तो सम होता है minus B upon A and product of zero होता है सी अपॉन में ए। सी मतलब कांस्टेंट टर्म, यहाँ पे सी जो होती है कांस्टेंट होती है, और बी होता है वो कोफिशिएंट ऑफ एक्स होता है, और ए जो होता है वो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर होता है। बात आई क्लियर, समझ में आई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत वेरीफाई करने वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। अब हम वेरीफाई कर भी लेते हैं कि क्या रियल में होता है क्या। तो हमने अल्फा प्लस बीटा निकाल रखा है, सेवन अपॉन सिक्स होता है, माइनस बी अपॉन ए कर लेते हैं, तो minus B is equal to minus B मतलब माइनस बी मतलब आपके पास इक्वेशन कौन सी दे रखी थी, मैं आपको इक्वेशन बताता हूँ थर्ड इक्वेशन की, six x square minus seven x minus three, ये आपको अभी हमने स्टार्टिंग से सॉल्व की थी, ठीक है ना, थर्ड जो क्वेश्चन था फर्स्ट का। अब माइनस बी मतलब यहाँ पे बी कितना है, बी है माइनस सेवन, ए कितना है, ए है सिक्स, बी कितना है माइनस सेवन, और सी कितना है माइनस थ्री। पहले तो आप ए बी सी डिसाइड कर लो, A is minus six, x square के मल्टीप्लाई में जितना भी है क्या है प्लस का सिक्स एक्स प्लस का सिक्स, बी बी होता है कोफिशिएंट ऑफ एक्स, तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स का मतलब एक्स के मल्टीप्लाई में जितना है कितना है माइनस का है, तो माइनस लगाना पड़ेगा। और जो कोफिशिएंट ऑफ सॉरी कांस्टेंट जो होता है, कांस्टेंट क्या होता है, सी, वो पूरा का पूरा मतलब with sign, with sign minus three, ये हमारे पास सी हो गया। अब माइनस बी अपॉन ए, तो minus b is minus seven upon में ए, ए मतलब सिक्स, तो माइनस माइनस प्लस, प्लस का सेवन अपॉन सिक्स, और ये भी प्लस का सेवन अपॉन सिक्स, आ गया आंसर, ठीक बात है। अब प्रोडक्ट हम इसका निकालते हैं, तो प्रोडक्ट निकालेंगे तो देखिए क्या होगा, इसको हमने कट किया तो कितना आया, माइनस का वन अपॉन टू, ये तो हमारे पास जीरोज से फाइंड आउट किया अल्फा इंटू बीटा करके, सी अपॉन ए करते हैं तो सी इज़ माइनस थ्री, आपको पता ही है, c is minus three upon में ए इज़ सिक्स, तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो माइनस का वन अपॉन में, ये हमारे पास क्या हो गया, वेरीफाई हमने, वेरीफाई हमने क्या कर लिया, कर लिया। बात आ रही है समझ में आपको, ठीक है। तो आप अगर क्वाड्रेटिक दे रखी है और क्वाड्रेटिक ही दी जाएगी आपको, फर्स्ट क्वेश्चन में सारी जो छः के छः क्वेश्चन हैं वो क्वाड्रेटिक पर ही है। A x square plus b x plus c is equal to zero, ठीक है। तो आपको पता है ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है, साइन का ध्यान रखना है बच्चों, ठीक है। तो ए बी सी आपके पास पता है। सम ऑफ जीरोज, आप एक तो आपके पास जो जीरोज आए हुए हैं थ्री अपॉन में two minus one upon three, इससे आप सम ऑफ जीरोज निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मल्टीप्लीकेशन ऑफ जीरोज भी निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, अब अल्फा प्लस बीटा जो सम ऑफ जीरोज निकाले हैं आपने, उससे तो निकाल लिया जीरो से, अब कोफिशिएंट से कैसे निकालेंगे, तो याद रखो बच्चों जब सम की बात आएंगे तो माइनस आएगा, माइनस का बी अपॉन ए, और जब प्रोडक्ट होगा तो सी अपॉन ए होगा। याद रख लो, याद कर लो उसको, ठीक है, लर्न कर लो पूरा ढंग से। सम में माइनस आएगा और बी अपॉन ए, और प्रोडक्ट में सी अपॉन ए। अगर ऐसा कर लोगे तो ज़रूर से ज़रूर आपका ये क्वेश्चन सही हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, अपना हो गया है फर्स्ट का क्वेश्चन हो कर चुके हैं हम, ठीक है। अब एक क्वेश्चन और मैंने प्रॉमिस किया था फिफ्थ क्वेश्चन लेने का, इसी, इसी का फिफ्थ लेने का, ठीक है। तो ले लेते हैं, हालांकि ऐसा ही है एज इट इज़, बट ठीक है एक और ले लेते हैं जिससे आपको आ, अच्छी तरह से समझ आ जाए, और बाकी के चार क्वेश्चन फिर भी रहेंगे तो वो आपको ज़रूर से ज़रूर इस लेक्चर को लेने के बाद में खुद से प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन। तो बच्चों यहाँ पे हमें जो फॉर्मूला लग रहा है वो क्या लग रहा है आपको पता है, वहाँ पे यहाँ पे जो फॉर्मूला लग रहा है वो लग रहा है a square minus b square, जो होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, जो कि क्या होता है, जो कि होता है a plus b and a minus b. अब देखिए, ठीक है ना, a square minus b square क्या होता है, a plus b and a minus b. Okay, ये अब मैं दो फॉर्मूले इसके साथ साथ और लिखा देता हूँ जिससे आपको ध्यान में रहे। पहला फॉर्मूला होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, जो होता है a square plus two a b plus b square. दूसरा फॉर्मूला होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, जो होता है a square minus two a b plus b square. क्या फ़र्क होता है, बस कुछ फ़र्क नहीं होता। टू ए बी के आगे प्लस होता है जब ये होता है, और टू ए बी के आगे माइनस हो जाता है। ए प्लस बी पहला फॉर्मूला है, याद रखना, पहला फॉर्मूला यही है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर फर्स्ट फॉर्मूला।
A square plus two a b plus b square. Second formula a minus b का होल स्क्वायर, मतलब a square minus two a b plus b square. और थर्ड फॉर्मूला यही है और यही रहेगा, ठीक है। आप डायरेक्ट पूछा, कभी कभी टीचर्स पूछ लेते हैं कि थर्ड फॉर्मूला बताओ फैक्टर का, तो a square minus b square है, वो होता है a plus b a minus b. तो यहाँ हम वही लगाएंगे ए स्क्वायर, और इसका कभी इसका भी स्क्वायर करने के लिए हम अंदर क्या कर देंगे, रूट कर लेंगे, है ना। यहाँ पे स्क्वायर है, यहाँ भी स्क्वायर करने के लिए रूट में फिफ्टीन। अब क्या कर देंगे, सेम टू सेम वही ए प्लस बी और ए माइनस बी, ठीक है। अब वही है, जीरोस तो चल ही रहा है क्योंकि हमें क्या निकालने थे, जीरोस निकालने थे इसके। इसका मतलब या तो t plus root fifteen zero हुआ होगा या t minus root fifteen zero हुआ होगा। तो जब ये t ये जीरो होगा तो रूट में माइनस फिफ्टीन और माइनस में रूट फिफ्टीन, और जब ये होगा तो प्लस में रूट फिफ्टीन। ये दो हमारे पास में क्या आ गए, एक तो हम इसको आप अल्फा मान सकते हो और एक को आप क्या मान सकते हो, बीटा मान सकते हो, ठीक है। अब देखिए सम ऑफ, आप लिख सकते हो कि सम ऑफ जो हमारे पास क्या है, जीरोज, सम ऑफ जीरोज क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा। तो minus root fifteen plus root fifteen कितना है, जीरो आया। और वैसे अगर हम निकालना चाहें तो क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए, याद है ना बच्चों, सम में माइनस लगेगा और बी अपॉन ए, ठीक है। इसको हम अभी साथ में निकाल लेंगे, ठीक है। इसके साथ ही साथ हम क्या निकालते हैं, प्रोडक्ट ऑफ प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, ठीक है। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज निकालेंगे तो क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज मतलब माइनस रूट फिफ्टीन और प्लस रूट फिफ्टीन, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस इंटू प्लस माइनस होता है और root fifteen into root fifteen क्या हो जाएगा, फिफ्टीन, ये आ गया, ठीक है। और इसका अगर हम निकालना चाहें तो क्या होता है, सी अपॉन में ए होता है, होता है ना, ठीक है। अब आप देखिए, अब हम डिसाइड करते हैं कि ए बी सी था क्या हमारे पास में, ठीक है। तो देखिए t square minus fifteen is equal to zero, तो यहाँ पे अगर ए बात करें तो वन है, कैसे है, मैक्सिमम पावर टी स्क्वायर, उसके मल्टीप्लिकेशन में कितना है, वन है, तो ए की वैल्यू कितनी, वन। बी की वैल्यू अगर डिसाइड करें तो जीरो है, क्योंकि है ही नहीं बी। बी क्या होता है, मल्टीप्लाई मल्टी कोएफिशिएंट ऑफ टी, या यहाँ पे एक्स कोएफिशिएंट ऑफ एक्स बोल सकते हैं, या इस इक्वेशन के हिसाब से टी, मतलब इससे एक छोटी घात, मतलब टी स्क्वायर की छोटी घात टी, तो वो ही नहीं है, टी ही नहीं है, तो उसके कोएफिशिएंट भी क्या होगा, जीरो होगा। और सी यहाँ पे क्या है, माइनस पंद्रह, ठीक है। अब देखिए minus b upon a, minus b, b कितना है, जीरो, तो माइनस जीरो अपॉन में ए वन, तो ये कितना आएगा, जीरो, सेम सेम आ रहा है, ये भी जीरो और ये भी जीरो। ये आया माइनस पंद्रह, सी अपॉन ए, सी कितना है यहाँ पे देखिए माइनस पंद्रह, ये माइनस पंद्रह अपॉन ए, ए कितना है वन, वन, माइनस पंद्रह अपॉन वन माइनस पंद्रह, ये भी माइनस पंद्रह और ये भी माइनस पंद्रह। Hence वेरीफाइड। ओके, तो ये फर्स्ट ही क्वेश्चन लिया है, ठीक है ना। कहने को तो मैंने 2.1 का सिर्फ पहला क्वेश्चन लिया है, कितना, कौन सा क्वेश्चन लिया है, ओनली फर्स्ट क्वेश्चन लिया है। लेकिन अगर डायरेक्ट इस क्वेश्चन को समझाना होता तो मुश्किल से 5-6 मिनट का वीडियो बनता, लेकिन मैंने इस, इसके साथ साथ में आपको, आपको स्प्लिटिंग मेथड भी करवा दिया है, आपको ये भी बता दिया है कि क्वाड्रेटिक की पहचान क्या होती है, और मतलब अब बहुत सारी चीज़ें जैसे आपने मन बता दिया ए बी सी कैसे आपने निकालना है, ठीक है। तो कुल मिला के मतलब आसपास जो भी है इस क्वेश्चन के साथ साथ में जो बेसिक चीज़ें हैं, जैसे फॉर्मूला है, तीन फॉर्मूले मैंने आपको बताए हैं। अब आपको जिनको याद है वो ठीक है, जिनको नहीं याद है वो अभी लर्न कर लो, ठीक है। और माइनस प्लस पर भी हमें बात कर ली कि हमें साइन अपोजिट कब चाहिए, सेम साइन कब चाहिए। तो इस हिसाब से बच्चों सवाल के साथ साथ मैं वापस इन चीज़ों को जो बेसिक maths है उनको उसको भी मैं आपको बताता रहूँगा बार बार, जिससे आपके ध्यान में रहे और जिन बच्चों को नहीं पता है या जो बच्चों को कन्फ्यूज़न होती है वो किसी न किसी स्तर पर आके वो सुलझ जाए। तो यही मेरी कोशिश रहेगी कि क्वेश्चन चाहे एक या दो लें, आज दो ही क्वेश्चन करवाए हैं मैंने, फर्स्ट ही क्वेश्चन करवाए 2.1 का, फर्स्ट के 6 पार्ट हैं उसमें से दो मैंने करवा दिए हैं, थर्ड और फिफ्थ। बाकी के 4 क्वेश्चन आपकी जिम्मेदारी है कि आप जब भी वीडियो देखें उसके बाद में ज़रूर से ज़रूर करें, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा बच्चों, 20 मिनट में आपके चारों क्वेश्चन हो जाएंगे। तो चलिए अगला सेकंड क्वेश्चन छोटा ही है, लेकिन मैं अगले नेक्स्ट वीडियो में लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप फर्स्ट क्वेश्चन ही करके बैठिए, उसके बाद में मैं बहुत जल्द सेकंड क्वेश्चन मतलब 2.2 का सेकंड वीडियो लेके आऊँगा। तो चलिए बच्चों, अगर आपको पसंद आ रहा है, समझ आ रहा है, मेरे पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी करना है इसको। और चलिए ठीक है बच्चों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, see you.